आज हम चात्रों कक्षा ग्यार्मी में राजनीत्ती विज्ञान में विधाई का वाला जो पोर्शन है अध्याय पांच उसका भाग ब्रोका अध्यान हम करेंगे तो हम देखते हैं कि जो विधाई का है कैंद्र की वो लोग सभा और राज्य सभा तो इनको कुछ विशेश सक्तियां प्राप्त हैं तो लोग सभा में कुछ विशेश सक्तियां पहले भी हम बता चुके हैं आपको कि इसमें धन से संबंदी जो धन विदेयक होते हैं वो केवल लोग सभा में ही पास होते हैं और वो ही उसको सुविक्रित और संशोजित कर सकता है बाद में राज्य सभा में जाता है लेकिन राज्य सभा भी उसको बाद में सुविक्रित या संशोजित करने के लिए दे सकता ह तो लोग सभा यहां पर देखिए आप यह लोग सभा की कुछ शक्तियां हैं और इस वाले घंड में राजी सभा की कुछ शक्तियां हैं इन शक्तियों को मैं वैसे पड़ा चुकी हूँ फिर भी यह पॉइंट बनाकर यह आपके सामने प्रस्तुत है तो जितने भी और जो धन हमारा मंत्री ए मंडल है मंत्री परिशद लोग सभा राज सभा के प्रति लुट्त्तर यह नहीं होता है racist से कर प्रस्ताव हैं बजट वित्ती वर्ष तो ये सब जो वित्ती हैं ये इनको अपन वित्ती वर्ष में बजट प्रस्तुत करते हैं और लोग सभा में हम प्रशन पूछ कर राज्य सभा में भी माध्यम से हम प्रस्ताव लाकर एक बहुत ही बहुत महतुपून अविश्वा आपात काल की घुशना कर सकते हैं कोई विष्येष परिस्थिती में रास्ट पती और उप्रास्ट पती का चुनाओं तो करते हैं ये इनकी एक न्याई कार है समीति और आयोगों का गठन भी करते हैं जो समीतियां होती हैं हमाई संसरी वह गठन करती हैं और हर विद्धेयक और प्रतिवेदन पर अपनी रेपोर्ट प्रस्थत करते हैं अब देखेंगे आप राज्य सभा की शक्तियां तो चितने भी सामान विधयक है राज्य सभा में भी प्रस्थत किये जा सकते हैं और धन विधयक में केबल संशोधन कर सकते हैं संवेधनिक में भी संशोधन कर सकते हैं वह भी बिशेश बहूमस्त राज्य सभ्र में भी प्रशने फूस सकते हैं अपने अधिवेशन में संकल्त और प्रस्थत करके कारश filed तो अप्रास्टपती और रास्पती चुनाओ करते हैं उच्छ न्याले कि न्याजीशों को हटा सक करते हैं यह मतलब अपदस्त करने का काम भी राज्य सभा दोरा किया जा सकता है। बहुत महत्सपूण काम है। यजी एक केंद्र सरकार चाहती है कि राज्य सूच्ची का कोई ऐसा विश्य है। वो उसको केंदर में, संघ में या संबरती सुची में लाने पर विचार करती है तो इसके लिए राज सभा की हमें अनुमती लेनी पड़ती है यह एक इसका विशेश, विशेशा धिकार है राज सभा का की वो राज सुची पर अपना अब हम पढ़ेंगे संसत कानून कैसे बनाती है सबसे पहले हमें कानून बनने के पहले हमें एक विध्यक रस्तुत करना पड़ता है अब विध्यक क्या है? जो मांग पत्र होता है यह विध्यक है जब कानून मनता है तो कानून को बनाने के पहले एक मांग पत्र कानून का जो प्रस्तावित प्रारूप है उसको हम क्या बोलेंगे विध्यक विध्यक यह अलग-अलग छेत्रों से जनता के द्वारा अपने विधायक के द्वारा या संसत के द्वारा संसत में पेश किया जाता है तो देखिए यहाँ पे जनता की इक्षा तो कि भारत एक विशाल देश या जो भी बड़े रास्त हैं तो सब की झेत्रिय भॉगोलिक जन्तक की एक्षा रहती है देश के अपने अपने चेत्र चेत्र में तो यह एक विधयाक लाते ». यह गया लुत नहीं है तो फिक धन इजल राज्यसाभा या लोकसाभा कि की समेश म魔ॉई looking एक सदन में हम पेश कर सकते हैं. और उसके बाद विदयक समीती, कुछ संसदी समीती बनाए गई हैं, आप आगे पढ़ोगे, और वो समीती उस पर बहुत गहन रूप से विचार विमर्ज करती है, और सदन में विश्टार पूरबक उस पे चर्चा होती है. फिर जो समीती है, इस अमिती अपनी रिपोर्ट देती है सदन को सदन लोगसभाओ या राज्यसभाओ इस रिपोर्ट को स्विकार भी कर सकते हैं या अस्विकार भी कर सकते हैं फिर सदन में भी उस विदेयक पर महुत रिस्त्रित चर्चा होती है कभी-कभी तो संसत में यह होता है कि यह विधयक लाना ही नहीं चाहिए इस पर भी चर्चा होती है बहत होती है विधयक या तो आगे पास हो जाएगा या रद्ध हो जाएगा फिर इसको यदी मानलो यह पारित होता है यह दूसरे सदन में भेजा जाता है लोकसभा में है तो तो राज्य सभा में और राज्य सभा में जोकसभा में बेजा राएगा। फिर दूसरा जो सदन इसको क्या कर देता है? मञजूरी दे देता है और अपने सुजाओ बेज़ता है अपनी सलाय परस्तुत करता है और यदी मालो इस पर कभी-कभी दोनों सदनों में कभी बहस हो जाती है या बहुमत नहीं होता है तो यहाँ पर अज्यक्ष के द्वारा लोग साब अज्यक्ष के द्वारा संसत की संयुक्त अधिवेशन संयुक्त बैठक भी बुलाई जा तक्ति है जब उस पर यदी चर्चा हो जाती है तो यह विदेयक रास्ट पती को भेजा जाता है रास्ट पती यदी सही लग रहा है तो वो उसको स्विक्रती देगा नहीं है तो वो पुनर विचार के लिए लोटा सकता है यदि स्विक्रती देता है तो ये विधेयर यहां देखिए कानून बन जाता है और ये कानून फिर पूरे जिस भी छेतर के लिए मालो पूरे रास्ट के लिए या क्या विशियस राज्जी के लिए ये लागू किया जाता है तो ये फिर क्या बन गया है कानून तो संसत कानून कैसे बनाती है, ये एक बहुत जटिल प्रकरिया है, इसमें बहुत दिनों तक सर्चा होती है अब जो हमने पहले विधेयक बताए आपको, अब विधेयक कितने प्रकार के होते हैं एक विधेयक हो सकता है, सरकारी विधेयक, जो कि मंत्राले और जो मंत्री मंडले उसके द्वारा भी प्रस्तुत किया जाता है और निजी सदस्यों के, हो सकता है वहाँ पर कोई सांसर या कोई निजी सदस्य भी अपना विधेयक प्रस्तुत कर सकता है एक होता है गैर विट्विद्याक जो विट्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद् नियंत्रण के जो संसद है वहां पर भी बहस होती है और संसद एक खुला मंच है वहां पर कोई भी संसद के ऊपर कोई भी कानूनी कारवाही नहीं की जा सकती है उस समय तो यह एक बहुत अच्छा वो है कि वहां पर अपने विचारों को अभिव्यक्त करने की क्या है पसंत्रता है अपने नीती नियम बनाने की यह पूरा तो पहला पाइंट है इसका बहस और चर्चा तो आप देखेंगे कि करते समय बाद विवाज भी होता है और प्रश्न काल ह होते हैं सभी को अपने जब भी अधिवेशन होता है तो प्रती दिन उनको प्रश्न पूछने का एक समय दिया जाता है प्रश्न काल आता है जिसमें की मंत्रियों को उनको अपने जवाब देने पड़ते हैं अलग-अलग इस्ठानों से अलग-अलग भौगली समस्याओं के आधार पर प्रश्न होते हैं तो निकाल यदि मालो कोई सदस्थ ने कोई विशय पर प्रश्न पूछ लिया तो जरूरी नहीं है कि उससे संबंजित मंत्री उसका उस्तर दे वो आधे घंटे की चर्चा और उसके बाद वो इस सगन प्रस्ताव कर सकता है इसको हम बोलते हैं जो प्रश्न काल होता है उसमें क्या करते हैं कि हमारी विधाई का द्वारा कारपाली का और जो प्रशाष्ट के एजंसियां है उनपर निगरानी हम रख सकते हैं और संसत के सदस्यों में प्रश्न काल में गहरी क्या होती है मतलब उस सुखता पाई जाती है क्योंकि सदन में उस समय सबसे ज़्यादा उपस्तिती रहती है और जो जनता के हित में जो विशय होते हैं जैसे मूल व्रद्धी अनाज की उपलब्दिता जो परतमान में जितनी भी समस्या हैं उस पर ये सदस्ति सरकार की क्या करते हैं उससे मांग करते हैं और उनकी यदि उनको पसंद नहीं आता है तो आलोचना भी कर सकते हैं कभी-कभी क्या होता है आप परतमान में देखते हैं कि कभी-कभी सारे सांसर या सारे हो कभी-कभी बहस के दोरान अध्यक्ष की बातों को भी नहीं मानते हैं लेकिन यहाँ पर अध्यक्ष उन पर क्या करता है नियंत्रण करता है अब है कानूनों की सुवित्रती या आसुवित्रती कानून लागो होंगे की नहीं होंगे तो यह अधिकार किसके पास होता है संसत के पास होता है तो जो संसत कारपालिका का नियंत्रण करती है और कोई भी विद्यक होता है वो संसत की स्विक्रिक्रिति के बाद ही कानून बनता है तो यदि मानलो विधाई का में बहुमत प्राप्त है जो भी हमारी सरकार है बहुमत प्राप्त है तो इसको कानून बनान में कोई भी तठनाई नहीं होती लेकिन यदि मालो मिली जुली सरकार है या गठवंदन की सरकार है तो उस समय हमें वो कानून की स्विक्रती लेने में थोड़ा सा मुश्किल जाती है तो इस प्रकार कई ऐसे विधेयक हैं जैसे लोकपाल विधेयक आतंकवाद निरोधन अगला है हमारा वित्ती नियंत्रन वित्ती नियंत्रन आपको मालूमी है कि देश में जो भी बड़े काम होते हैं उसमें हमें वित्ती संसादनों की आवशक्ता पड़ती है वो कार करने के लिए पैसा कहां से आएगा तो ये सरकार की सरकार से सुविक्रती लेना ये इसके क पर दो कारण विदाइका को कार पालीका पर भी निर्भर देना पड़ता है कि हमारे राष्ट का जो कोश है उस पर कितना धन है और उसको कार करने के लिए हमें कितने धन की आवश्यक्ता हो थी तो धन सुविक्रत करने से पहले हमें लोग सवा सरकार द्वारा धन मांगने पर कारणों की चर्चा करनी पड़ती है और हमारे जो ऑडिटर हैं नियंतरक्स महालेका परिष्चक और संसक की लोग लेखा समीटी इस रिपोर्ट पर विचार करती है कि कहीं धन का दुरुप्योग तो नहीं हो रहा है फिर है अगला आविश्वास प्रस्ताओं कारपाली का पर नियंतरन का मेका सबसे अच्छा मजबूत जो पॉइंट है वो है आविश्वास प्रस्ताओं जब तक सरकार को अपने दल या सहयोगी दलों का बहुमत रात है तो सरकार को हटाने की सदन की यह शक्ति वास्तविक कम और कालपने ज़ादा होगी. मतलब हम यदि सब एक ही पार्टी के हैं तो अब इश्वास प्रस्ताओं की सित्य उत्पन नहीं होती है. तो संसत के दोनों सदनों में हम देखते हैं कि जो संसत कारफालिका है उसको प्रभावी डंसे हम नियंतरित कर सकते हैं और एक उत्तरदाई और प्रभावशाली सरकार को हम सुनिश्चित कर सकते हैं. इस प्रकार हम देखते हैं कि यह संसदी नियंत्रण इस प्रकार होता है अब जो संसदी समितिया बनी हुई रहती हैं यह किसी भी बुद्धे पर कानून बनाने के लिए इनको सौपा जाता है अपने अपने करीब लगवक्त 20 समितिया हैं कि इस यह समितिया हैं 20 तो लगवक्त यह हर मुद्धे पर क्या करती हैं गहराई से अध्यम करती हैं और अलग-अलग समीतियों का विशाय अलग-अलग होता है वह अपने मंत्रा लियों से उसकी मांगें करती हैं उस विशाय पर और भ्रस्टाचार आदी मामले की जांच परत करती हैं और किसी भी विशह पर विस्तार से विचार विचार भी मस करके संसद में प्रस्तुत करती हैं तो जो समीतियां हैं वो इस्थाई भी है कि इस्थाई समीति कभी-कभी आइस्थाई समीति भी बनाई जाती है या संयुक्त या संयुक्त संसदी समिति इस समितियां तीन प्रकार से हो सकती है कुछ समाई के लिए भी बनाई जाती है अब संसदी संभीति होगी इसके बाद अगला है संसद द्वारा स्वयम का नियंत्रन करना तो संसद में जो अध्यक्ष होता है द्वारा खुद अनुशाशित रहते हुए साथ में पूरे सभा को अनुशाशन में रखते हुए अपनी गरीमा बनाया रखते हैं और उसके बाद कुछ समय देखा कि दल बदल निरोधा कानून भी बनाया गया क्योंकि कई लोग दल बदल प्रथा को अपना रहे थे तो ये दल बदल निरोधा कानून भी बनाया गया और उसके कुछ नियम भी बनाया गया ताकि एक इस्थाई वबस्ता हो सके भन्नवाद